Hey guys, what's up everybody, it's your boy Shumail and आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel tips land here में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिप बाम। आप लोग अपने घर पे लिप बाम कैसे बना सकते हो और अपने होठों पे अप्लाई कर सकते हो। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जो कि है लिप स्क्रब के ऊपर था, soft baby pink lip scrub के ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, तो वो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वो भी वीडियो देख लेना। और वो ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है और ये सेकंड पार्ट है, तो अगर आपने सेकंड पार्ट देख रहे हो तो आप फर्स्ट पार्ट भी जाके ज़रूर देखें। अगर आपने फर्स्ट पार्ट देखा है तो ये सेकंड पार्ट है, ये भी वीडियो आप पूरी एंड तक ही देखें। इसमें मैं आपको एक लिप बाम बताऊंगा जो आप घर पे इजीली बना सकते हो और अपने होठों पे आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और ये लिप बाम से आपका होठ, आपके जो होठ है वो पिंक होना स्टार्ट हो जाएंगे और आपके जो होठ जैसे कि फट जाते हैं किसी किसी आजकल जैसे कि ठंडियों का मौसम है, ठंडियों के मौसम में क्या होता है कि अपने लिप जो है वो फटने लगते हैं, मतलब थोड़े थोड़े से रैशेस आने लगते हैं या किसी के सूख जाते हैं, तो ये लिप बाम उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है और आपके होठ पिंक भी कर देगा, ठीक है। तो आप लोग ये वीडियो पूरी एंड तक ही देखें और लिप बाम कैसे बनाते हैं, चलो मैं आपको बताता हूँ लिप बाम कैसे बनाते हैं। तो गाइस, हमको लिप बाम बनाने के लिए दो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। पहली है रोज़, दूसरी है वैसलीन। ये दोनों इंग्रेडिएंट्स हम लोग को बहुत ज़रूरी है अपना लिप बाम बनाने के लिए। तो गाइस, हम लोग चलते हैं हमारे किचन में, वहाँ जाके हम लोग बनाते हैं हमारा लिप बाम, ठीक है। चलो चलते हैं किचन में।
ऑल राइट गाइस, तो हम लोग किचन में पहुंच चुके हैं और मैं अपनी मॉम की हेल्प ले रहा हूँ ये हमारा लिप बाम बनाने के लिए। तो हमारे को लिप बाम बनाने के लिए हमको एल्यूमिनियम का बर्तन आग पे रखना है, मीन्स स्लो आंच पे रखना है। और उसके बाद हमको उसमें एक स्पून वैसलीन मिक्स करना है, मीन्स एक स्पून आपको वैसलीन उसमें डालना है और स्लो आंच ही रहने देना है गाइस, आपको फुल नहीं करना है, मीन्स उसको ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, स्लो पे ही पकने देना है। स्लो पे पकने देंगे तो उससे जलेगा नहीं, वरना अगर आपने फुल कर दिया तो उसकी वजह से आपका जो वैसलीन है वो जल जाएगा, ठीक है। तो हम इसको स्लो आंच पे ही पकने देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये जब तक ये थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए, मीन्स पिघल ना जाए वैसलीन। तो हमारी वैसलीन जो है वो थोड़ा पिघल गई थी और उसके बाद हम उसमें रोज़ के जो पंखुड़ियाँ है, जो हमने जो रोज़ लिया था उसको हमने तोड़ के इसमें मिक्स कर दिया है। तो इसको मिक्स करने के बाद आप इसको थोड़ा स्पून से आप थोड़ा इसको आप मिक्स कर लीजिए, रोज़ और वैसलीन जो है थोड़ा एक दूसरे से मिक्स हो जाए, ठीक है। तो इसको आप थोड़ी देर इसको ऐसी ही स्लो आंच पे पकने दीजिए। बस आप गाइस ये ध्यान रखना कि जले ना, अगर जले तो आप उसको जो पक रहा रहेगा ना तो आप उसको गैस बंद कर देना, अगर ऐसा लगे कि आपको जल रहा है, ठीक है, फिर आप वापस से चालू कर देना। तो हमारा तो जल नहीं रहा है, हमने तो स्लो ही आँच रखी हुई है। तो इसको अच्छे से आप रोज़ और वैसलीन आप अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और जैसे कि आप वीडियो में भी देख पा रहे हैं गाइस कि ये हमारा जो वैसलीन और जो रोज़ है वो पक रहा है अच्छे से और इसमें रेडिशपन हल्का हल्का आ रहा है।
और जब तक कि रेडिशपन नहीं आता है तब तक कि आपको गैस बंद नहीं करना है। थोड़ा हल्का सा रेडिशपन आ जाए तो आप उसको गैस को बंद कर दीजिएगा, ठीक है। तो आप वीडियो में तो आप देख ही पा रहे हैं कि हम कैसे इसको मिक्स कर रहे हैं और कैसे हल्का हल्का इसमें रेडिशपन आ रहा है, है कि नहीं गाइस। तो जैसे कि देख पा रहे हैं कि इसमें रेडिशपन हल्का सा आ चुका है, तो हमको क्या करना है, गैस को बंद कर देना है। उसके बाद हमको एक कूटने का, जिसमें आप कूटते हैं सामान, जिसमें आप हरी मिर्च, मतलब सॉरी हरी मिर्च तो नहीं, वरना आपका मुंह तीखा तीखा हो जाएगा अगर आपने इसमें लिप बाम बनाया। तो इसको आप वॉश वॉश करके आप इसको अच्छे से आप इसमें इसको कूट लीजिए। अच्छे से कूटने के बाद इसका मिक्सचर अच्छे से बना के आप इसको कटोरी में डाल के रख दीजिए।
ऑलराइट गाइस, तो हमारा जो लिप बाम है वो तैयार हो चुका है, जो कि इस तरीके से दिख रहा है। और ये लिप बाम जो है बहुत क्वांटिटी में थोड़ा मैंने कम बनाया क्योंकि हमारे घर में सिर्फ दो ही लोग हैं, दो ही लोग यूज़ करते हैं, मैं और मेरी मॉम। तो आप अपने घर में देख लीजिए कौन कौन यूज़ करता है, कौन कौन यूज़ करना चाहेगा, तो उसके लिए आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जैसे मैंने एक स्पून में ही बना लिया तो आप 2 स्पून डाल के वैसलीन बना सकते हैं। और ये बहुत ईजी और नेचुरली तरीका है और आपको तरीका तो मैंने वीडियो में बता ही दिया कि कैसे बनाते हैं। और इसको यूज़ करने का तरीका क्या है कि आपको रात में जब आप सोने जाओ तब आप इसको अपने होठों पे अप्लाई कर लेना, ठीक है। आपको ऐसे अच्छे से अप्लाई कर देना और रात में सो जाना है और इसको सुबह वॉश कर लेना, जैसे भी आप वॉश करते हो, ठीक है। और एक और चीज़, ये ज़रूरी नहीं कि आप इसको रात में लगा के सो जाए, इसको आप दोपहर में, सुबह जब मन करे आप तब भी लगा सकते हो, क्योंकि ये लिप बाम है और कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। मैं तो क्या मोस्टली करता हूँ, इसको रात में अप्लाई करता हूँ और मेरे जो होठ है ना, इससे पिंक होना भी स्टार्ट हुए और जो ठंडियों की वजह से जो क्रैक आने लगता है वो भी इससे ठीक हो गया, मतलब सूख जाते हैं ना होठ किसी किसी के, तो ये लिप बाम से वो भी सही हो जाता है। और आपको बाहर से महंगे महंगे प्रोडक्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, ये घर में इजीली बन जाता है। तरीका तो मैंने आपको बता दिया, तो आप यह घर में बनाइए। और वैसे भी ठंडियों का मौसम आ चुका है, अपने लिप्स अच्छे बनाइए, लोगों को लिप्स से अट्रैक्ट करिए अपने, है कि नहीं? मजाक कर रहा हूँ, मतलब अच्छे लगेंगे तो आपका ही फ़ायदा है यार, है कि नहीं? और मेरा काम है कि आपको अच्छी अच्छी टिप्स देना, और मेरे चैनल पर यही होता है, मोस्टली टिप्स मिलती रहेगी और ब्लॉग भी मिलेंगे। और हाँ, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। और एक और चीज़, मेरे ये चैनल पे आपको नए नए ब्लॉग्स भी मिलने वाले हैं कुछ दिनों में। मैं थोड़ा वेट कर रहा था कि ब्लॉग्स शूट करूँ, तो आपको ब्लॉग भी मिलेंगे यही चैनल पे। मैं सोचा कि नया चैनल बना लूँ, वहाँ ब्लॉग शूट करूँ, लेकिन नहीं, मैं यही चैनल पे अपने फ़ैन फॉलोइंग और अपने सब्सक्राइबर लाना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहीं पे आपको ब्लॉग्स भी मिलेंगे और आपको एक से एक टिप्स भी मिलेगी, हेल्थ रिलेटेड, ब्यूटी रिलेटेड। आपको तो पता ही है किस किस तरीके के मैं टिप्स देता रहता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग मिलते हैं, जब तक के लिए बाय, नमस्ते, अल्लाह हाफिज़।